Hello guys, welcome back to micro online service Ashta. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक नई Vacancy के बारे में जो Mppeb के द्वारा आई है, मतलब esb portal पर नई Vacancy आ चुकी है। उपयंत्र की मानचित्र तकनीशियन, इस प्रकार की बहुत सारी इसमें वैकेंसियां हैं। आप इसे इस नोटिफिकेशन को देखेंगे तमाम सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर मैं आपको कंप्लीट जानकारी आपको बताने वाला हूँ और फॉर्म भर के भी दिखाऊंगा। चलिए यहाँ पर देखते हैं जो रूल बुक दी गई है उसके अनुसार आपकी डेट वगैरह क्या रहने वाली है। तो यहाँ पर देखेंगे फॉर्म भरने की जो प्रारंभिक डेट है 5/8/2024 से लेकर के तो 19/8/2024 तक आप फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे आपका जो परीक्षा का दिनांक क्या रहने वाला है, तो यहाँ पर आपके सामने दिया गया है 12/9/2024 को आपकी एग्जाम रहेगी। ये तमाम पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर देखेंगे अगर खुली प्रतियोगिता की बात करें तो इसमें जनरल वालों के लिए 18 से 40 वर्ष की उम्र रखी गई है और S T S C O B C को अलग से रिजर्वेशन दिया जाएगा। यहाँ पर 18 से 40 वर्ष आपको जनरल वालों के लिए और दूसरी जो रिजर्व कैटेगरी है उसके लिए 5 साल की इसमें छूट दी जाएगी। चलिए थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपकी जो पोस्ट दी गई है उसके बारे में सीधी भर्ती है, बैकलॉग भर्ती है और यहाँ पर संविदा बेस की भर्ती भी है। ये सारी जो पोस्ट है इसका यहाँ पर आपके सामने पूरा दिया गया है कंप्लीट तरीके से। आप चाहें तो रूल बुक में जाकर के पूरी कंप्लीट जानकारी को देख सकते हैं। चलिए यहाँ पर हम जो मेन मेन चीजें है उसको देख लेते हैं। यहाँ पर इस प्रकार से आपकी पोस्ट रहेगी। एजुकेशन क्या रहने वाली है वो भी आपके सामने यहाँ पर नीचे दिया गया है। आपकी जो एजुकेशन लगती है वो आप यहाँ पर देख करके फॉर्म भर सकते हैं। प्रोफाइल नई क्रिएट करने के लिए इस वाले आपको प्रोफाइल पंजीयन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अगर आपके पास पहले से प्रोफाइल है या नहीं है, अगर है तो आपको हाँ करना है, नहीं है तो नहीं वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है और जीमेल आईडी दोनों को इंटर कर देना है। इसके बाद में कैप्चा कोड डालेंगे और गेट ओटीपी के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल के ऊपर एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी को आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा लिखा, अगर ऐसा आ रहा है कि पहले से आपकी प्रोफाइल बनी हुई है, क्या आप इसे रखना चाहते हैं, जारी रखना चाहते हैं, तो यस करेंगे, अदरवाइज इसे नो करके यहाँ से एक्सेप्ट कर देंगे तो आपकी जो नई प्रोफाइल है उसके अनुसार आपकी प्रोफाइल बन जाएगी। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसे यस करके आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे कि जो हमने यस किया है तो जो नए नंबर है वो नए नंबर आपको यहाँ पर इंटर कर देना, पासवर्ड डाल देंगे, आपके मोबाइल पर ही आ जाएगा। लॉगिन करने के बाद में यहाँ पर देखेंगे आधार कार्ड क्या आपके पास है, यस करेंगे। अब दो विकल्प दिए गए इसमें, एक तो ओटीपी का रहता है, क्या आपके पास ओटीपी से आपको सत्यापन करना है या फिर केवाईसी फिंगरप्रिंट के द्वारा करना है। तो दोनों में से जो मोड आपको लगता है यहाँ से आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, ये आपका जो सत्यापन करना है तो सत्यापन करने के लिए आधार नंबर डालेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे। अब यहाँ पर गेट ओटीपी के द्वारा हम कर रहे हैं तो एक मैसेज आपके पास जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी के ऊपर ही एक मैसेज आएगा, यानी कि एक ओटीपी आएगा, उसे यहाँ से आपको इंटर करके आगे बढ़ा देना है। चलिए ये प्रोसेस हम करते हैं। यहाँ से हमने जैसे ओटीपी आ चुका है तो ओटीपी यहाँ पर इंटर करने के बाद में गेट डिटेल इस वाले ऑप्शन के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो पूरी जानकारी आपको यहाँ पर यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। व्यक्तिगत जानकारी में आपका नाम, यहाँ पर आपका सरनेम, अगर कुछ नहीं है तो एन ए आप यहाँ पर लिख करके आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर फादर का नाम, मदर का नाम, ये दोनों चीजें आपको यहाँ पर फिल करना रहेगा। मतलब ये ऊपर की पूरी जानकारी, व्यक्तिगत जानकारी। दसवीं की मार्कशीट के अनुसार आपकी जन्म तारीख आपको भरना है और पूरी डिटेल भी दसवीं की मार्कशीट के अनुसार ही भरना होगा। यहाँ पर मध्य प्रदेश के मूल निवासी, इसके बाद मेल फीमेल जो भी आपका लिंग है यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में जो श्रेणी है, श्रेणी की बात करें तो आपका जो भी जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी जो भी आप श्रेणी में आते हैं उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर अगर आप ईडब्ल्यूएस जैसे जनरल वालों के लिए रहता है, अब यहाँ पर जो है जैसे टेंथ आपका है, ग्रेजुएशन है या फिर जो भी आपकी हाईएस्ट एजुकेशन है वो आपको सेलेक्ट करना है। आप कौन से क्षेत्र से निवास करते हैं, ग्रामीण है या फिर शहरी क्षेत्र है, तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। चलिए थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आप 40% से ऊपर विकलांगता है आपकी, अगर है तो आपको यस करना होगा, अदरवाइज नो करके आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर जो आपका वैवाहिक स्तर की बात करें तो शादी हो गई है क्या, अगर शादी यस करेंगे तो यहाँ पर सब आपको जानकारी भरना होगा, आपकी जो शादी की डेट, इसके बाद में कितने जो है बच्चे कितने हैं, संख्या क्या है, इसके बाद में अंतिम बच्चे की जन्म तारीख जुड़वा है या नहीं, यह सारी जानकारी होगा, नहीं तो आपको नो करके आगे बढ़ना है। मकान नंबर यहाँ पर देखना है, ये आपको पूरा एड्रेस भरना है, आपका गांव कौन सा है, शहर कौन सा है, तहसील कौन सा लगता है, इसके बाद तालुका कौन सा लगता है, मध्य प्रदेश से हो या फिर किसी और स्टेट से हो, ठीक है। यहाँ पर आपका जो डिस्ट्रिक्ट है, पिन कोड है, सब कुछ आपको यहाँ पर फिल कर देना है। चलिए आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर आपके सामने ये जानकारी आपको बेसिक जानकारी में देखना होगा। मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी, ये दोनों जो आपने फिल किया है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब करना क्या रहेगा, यहाँ पर शारीरिक आपके शरीर के ऊपर कोई सा एक चिन्ह जैसे मोलोन फेस ऐसा कुछ है तो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। अब इनमें से Aadhaar card, driving licence, passport या अन्य इनमें से कुछ भी आपके पास एक ऐसा आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए जो एग्जाम सेंटर में आप ले जा सकें। बायोमेट्रिक की बात करें तो बायोमेट्रिक में अगर आपकी फिंगरप्रिंट की कोई समस्या हो तो यस करना होगा, अदरवाइज नो करके छोड़ दीजिएगा। अगर है तो ये सब दिखाना होगा आपको कि क्या समस्या आ रही है, आपको सर्टिफिकेट भी देना होगा। यहाँ पर देखें घोषणा पत्र के ऊपर क्लिक करके पंजीकृत करें, ठीक है। यहाँ पर आपकी जो पंजीकरण नंबर आ जाएगा, आपका नाम वगैरह पूरी जानकारी सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं। यहाँ पर मध्य प्रदेश कर्मचारी मंडल के द्वारा यहाँ पर फोटो, सिग्नेचर और टेक्स्ट ये किस प्रकार से अपलोड होगा, यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है। 220 केबी से कम का आपको डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होगा। टेम्पलेट इस प्रकार से होगा, मैं आपको सब दिखाऊंगा अभी से कैसे टेम्पलेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्पलेट के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो ये वाला टेम्पलेट आपके सामने आ जाएगा। आपको यहाँ पर आपको जो फोटो लगाना है, नया फोटो होना चाहिए, डेट वाला होना चाहिए, ठीक है, गाइडलाइन में दिया गया है। यहाँ पर आपका जो जो साइन है उसको प्रॉपर तरीके से बीच में करना है। अब यहाँ पर ध्यान देना है आपके जो हिंदी में या फिर इंग्लिश में जो आपको राइटिंग अच्छा लगता है लिखने में तो वो आपको पूरा टाइप करना है। यहाँ पर जैसा पूरा आपको फिल करना रहेगा एक्स वाई जेड पूरा, ठीक है। यहाँ पर इसको ऐसे फिल करने के बाद इसको स्कैन करके अपलोड करना रहेगा। अब करना कैसे रहेगा, यहाँ पर देखिए फोटो, फोटोग्राफ स्कैन करने के लिए यहाँ पर अपलोड होगा, सिग्नेचर के लिए यहाँ पर स्कैन होगा। इसके बाद में हस्तलिखित मतलब आपकी जो राइटिंग है वो आपको यहाँ नीचे लिखना होगा, ठीक है। अब इसके लिए यहाँ पर देखेंगे नीचे के डॉक्यूमेंट की बात करें, ये सब आपको आपको वन बाय वन करना रहेगा, मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। अब पहले आपको डॉक्यूमेंट देख लेना है। डॉक्यूमेंट की बात करें 700-800 में आपको डॉक्यूमेंट लेना रहेगा। फटाफट आपका जो डॉक्यूमेंट है वो हो जाएगा अपलोड, जेपीजी होना चाहिए। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे ये तो टेंथ और जाति दोनों जो भी आपका डॉक्यूमेंट है वो आपको यहाँ पर ले लेना है, ठीक है। तो मैं आपको ये सारी जानकारी तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा। अब यहाँ पर देखिए टेम्पलेट की बात करें, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम टेम्पलेट में आती है। तो टेम्पलेट आपको 300 केबी में लेना है। ऊपर की बात करें तो यहाँ पर आपको 1500 और नीचे आपको 1700, ठीक है। तो 1500 बाई 1700 का आपको पिक्सल देना है। राइट पिक्सल यही रहेगा, इसमें आपको किसी भी प्रकार से ना तो फोटो कटेगा ना सिग्नेचर, राइट। यहाँ पर आपको सेव करने के लिए मैं पूरी प्रोसेस दिखाऊंगा, अच्छे से समझना। अब यहाँ पर बहुत ज्यादा आपको समझना होगा। देखिए ये आपका जो फोटोग्राफ है उसको अपलोड करने के लिए पहले क्या होता था कि एक ही बार हमने कोई भी फाइल को इस यहाँ पर अपलोड कर देते थे तो तीनों चीजें आ जाती थी। अब वन बाय वन सभी को अलग अलग करना होगा। चलिए देख लेते हैं, ये ही नई चीज है। ये नई चीज क्या है इसको आपको अच्छे से समझना होगा, गलती मत करना। यहाँ पर फोटो के ऊपर हमने क्लिक किया, यहाँ पर जो फाइल है उसको ब्राउज करेंगे और टेम्पलेट को स्कैन करेंगे, ठीक है, मतलब अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर आपकी जो साइज है वो इस प्रकार से आपको देना होगा, यानी कि फोटो को क्रॉप करना होगा। क्रॉप करने के बाद अच्छे से इसको सेट कर लेना है, कहीं से कटे नहीं, है ना। अगर थोड़ा बहुत भी इधर उधर हो जाता है तो दिक्कत आएगी आपको। कंप्लीट होने के बाद में यहाँ पर देखेंगे कि राइट वाले जो निशान है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये राइट वाला निशान जो दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक किया, ये फोटोग्राफ आपका आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर सिग्नेचर की बात करें तो सिग्नेचर में भी सेम ऐसे कैसे रहेगा, थोड़ा सा अलग रहता है। यहाँ पर जाना है सिग्नेचर के लिए, आपको जो सिग्नेचर है वहां पर आपको डायरेक्टली आपको क्रॉप कर लेना है, तो ये सिग्नेचर आ गया, ठीक है। अच्छे से दिखना चाहिए, कहीं पर ब्लर नहीं होना चाहिए, कुछ दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब बात होती है आपकी हैंड राइटिंग की, तो हैंड राइटिंग को भी आपको डायरेक्टली क्रॉप कर लेना है। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से है, तो ये आपने जो राइटिंग है उसे हमने इस प्रकार से कर लिया। चलिए आपकी जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर इसको apply online वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, जो घोषणा पत्र है उसके ऊपर ओके करेंगे, यहाँ पर आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पर आपके सामने सामान्य पंजीकरण नंबर आपको इंटर कर देना है, मतलब आपकी जो प्रोफाइल आईडी है उसे आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और यहाँ से सत्यापित करके आगे बढ़ाएंगे। ये पूरी जानकारी आपके सामने फिल होकर आ जाएगी जो प्रोफाइल में है। यहाँ पर से आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाए। क्या आप भूतपूर्व सैनिक हो, दिव्यांग श्रेणी में आते हो, बिना वर्ग में हो या फिर संविदा कर्मचारी हो, तो यहाँ पर इसे बिना वर्ग वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर पूछा गया है क्या आप भूतपूर्व सैनिक वगैरह हो, यहाँ पर देखेंगे कि क्या आप नगर सैनिक या फिर कोई सी भी गवर्नमेंट सर्विस में हो, तो आपको यस करेंगे। यस करने के बाद यहाँ पर तमाम पूरी जानकारी ओपन हो जाएगी। अगर कुछ नहीं है तो आप इसे नो करके आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर देखेंगे ये जो जानकारी है इसमें दिया गया है, जैसे विक्रम पुरस्कार अगर आपके है तो आप यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे।
इसमें दिया गया नियम पुस्तिका के अनुसार क्या आप इसमें योग्य श्रेणी में आते हैं तो आप यस करेंगे। अब यहाँ पर दिया गया क्या गवर्नमेंट सर्विस में आप आते हैं, अगर गवर्नमेंट सर्विस में आते हैं तो आपको यहाँ पर ये तमाम पूरी जानकारियां देखना होगा, यहाँ पर कौन सा ऑप्शन है उसको आपको चॉइस कर लेना है। चलिए मैं आपको एक एक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखेंगे जैसे भूतपूर्व सैनिक है या फिर आप पहले से कहीं आपने स्वयंसेवी के रूप में कहीं कार्य किया है तो आप यहाँ पर दिखा सकते हैं भूतपूर्व सैनिक। इनमें से कोई से भी अगर आप कर्मचारी के रूप में अगर आपने कार्य किया है तो आप यहाँ पर उसको चॉइस करेंगे। जैसे कोई एनसीसी कार्यकर्ता के रूप में अगर आपने काम किया है तो आप एनसीसी वाले लेंगे। यहाँ पर दिया गया है इसमें जैसे भारतीय के रूप में कोई नागरिक के रूप में कोई कार्य किया है तो आप ले सकते हैं। जो भी आपके सामने दिया गया है, जो स्वास्थ्य विभाग से रिलेटेड कोई अगर आपने जॉब किया है तो आप यहाँ पर दिखा सकते हैं। चलिए ये कुछ नहीं है तो आपको नो कर देना है। यहाँ पर आपके सामने दिया गया नियम पुस्तिका के अनुसार इस प्रकार से आपका जो सिलेक्शन है वो आपको यहाँ पर चॉइस करना होगा। कौन से पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है वो देखना होगा कि अगर आप ऊपर वाली पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आगे क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये सारी पोस्ट दी गई है, ट्रेड कौन सा है, इसमें सब कुछ आपके सामने दिया गया है। सब कुछ आपको रूल बुक के अनुसार देखना होगा कि आपकी जो पोस्ट है वो किसमें, जैसे हमने मान लो कृषि के लिए अगर फॉर्म भरना चाहते हैं कृषि इसके लिए तो यहाँ पर इसको क्लिक कर दिया है ना। जो भी यहाँ पर आपके सामने जो योग्यता बनती है उस पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना। इसके बाद मैं आपको फॉर्म भर के भी दिखाऊंगा कैसे क्या होगा, प्रोसेसिंग क्या होगी और आपकी जो पोस्ट चॉइस है वो कैसे होगी, ये तमाम पूरी जानकारी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। चलिए यहाँ पर हमने जैसे क्लिक मार्क लगा दिया है, तीन पोस्ट हमने चॉइस कर लिया है। इसके बाद में यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे तो click here to select post, मतलब प्रेफरेंसेस के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने जो पोस्ट है वो सब आपको देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर आपको सिलेक्शन करना है, जैसे जो पोस्ट दी गई है उसकी एजुकेशन भी आपको यहाँ पर सामने ही देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर जो पोस्ट है उसका नाम रहेगा, यहाँ पर जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो आपके सामने देखने को मिलेगी। अगर आप एलिजिबिलिटी में आते हैं तो आप इसे यस करेंगे, अदरवाइज नो करके छोड़ सकते हैं। यहाँ पर जैसे हमने कृषि वाले जो फॉर्म है उसके लिए हम फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पर हमने कृषि वाले इसमें लिया है, हमारे पास स्नातक है कृषि में तो हमने यहाँ पर यस कर दिया। जैसे आप यस करते हैं तो आपकी जो पोस्ट है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, मतलब जो आपने पोस्ट सिलेक्ट करी है वह ऊपर आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दूध डेयरी के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी है वो फुलफिल है तो यहाँ पर हम यस करेंगे। यस करने के बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद में देखेंगे तो आपकी जो पोस्ट आपने जो सिलेक्ट करी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर देखेंगे दूसरी जगह पर पोस्ट है जो सरकारी दूध डेयरी के लिए, तो वो भी हमने जैसे हमने क्लिक किया है तो वो भी देखने को मिल जाएगी। चलिए यहाँ पर देखेंगे मध्य प्रदेश रोजगार पंजीयन का आपके पास पंजीकरण होना चाहिए, मतलब जीवित पंजीयन होना चाहिए। जैसे आप यहाँ पर यस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं ना तो आपके सामने यहाँ पर पंजीकरण नंबर आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। यहाँ पर आपके जो पंजीकरण जो दिनांक है वो भी आपको इंटर करना होगा, कौन से जिले से आपका रोजगार पंजीयन बना है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। चलिए यहाँ पर कंप्लीट होने के बाद ये वाला जो पॉइंट दिया गया क्या आप शैक्षणिक अर्हता रखते हैं तो आपको यस करना होगा। अगर आप नो करते हैं तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी नहीं दिखाएगा। यहाँ पर आपके सामने पोस्ट दी गई है, मतलब आपका जो परीक्षा सेंटर है वो आपको चॉइस कर लेना, जो भी आपको जहां पर भी एग्जाम देना है चार परीक्षा सेंटर आपको चॉइस कर लेना है, आपके अनुसार चॉइस करना होगा। यहाँ पर जैसे एक दो तीन चार जो भी आपको सिलेक्ट करना है वो आपके अनुसार आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर जैसे कंप्लीट होने के बाद में नीचे आएंगे, घोषणा पत्र के ऊपर क्लिक करेंगे कि हमने जो जानकारी दी है वो सर्वथा सत्य है। आगे बढ़ाएंगे, आगे बढ़ने के बाद में अब जो आपने जो डॉक्यूमेंट लगाया है, मतलब आपने वहां पर एजुकेशन लगाया है, उन सबको यहाँ पर अपलोड करना होगा वन बाय वन। तो यहाँ पर 700-800 की साइज में आपको ये डॉक्यूमेंट आपको जेपीजी फॉर्मेट में 150 केबी में अपलोड करना होगा। जैसे कृषि विज्ञान है, जो भी हमने यहाँ पर जो एजुकेशन लिया है वो तमाम चीजें अपलोड करना होगा, यानी कि जो डॉक्यूमेंट आपने वहां पर दिया है उसे यहाँ पर आपको स्कैन करके अपलोड भी करना होगा। चलिए कंप्लीट होने के बाद में यहाँ पर इसे सबमिट करेंगे। जैसे सबमिट करते हैं तो सबमिट करने के बाद में आगे की प्रोसेस में आपको कंप्लीट दिखाने वाला हूँ। चलिए यहाँ कंप्लीट हो गया। अब देखिए भुगतान नहीं, मतलब आपका जो पेमेंट है वो अभी नहीं हुआ है। तो यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर एक बार इसको प्रिंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, वापस से नीचे आएंगे तो यहाँ पर प्रोसेस टू पेमेंट वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर net banking, debit card, credit card, जो भी आपको सुटेबल लगे उसके अनुसार आपको पेमेंट कर लेना है। आपके पास अगर एमपी ऑनलाइन मित्र हो तो आप एमपी ऑनलाइन की आईडी से करिएगा। यहाँ पर देखिए यूपीआई का ऑप्शन भी दिया गया है, दूसरे गेटवे भी दिया गया है। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।